निपाल सरकार्री मुलिकी फौजदारी कारी बीदी समीता 2004 को दपा एक्षे शोर मां भयको बिद्यमान प्रापदान पछे दपा एक्षे शोर को थब प्रस्ताब वरी शांति पुर्ण राजलेती को मुल्धार मां ल्याउना मुद्धा फिरता लिने लिना शकी ने बेवस्त उक्त प्रस्ताब जस्ताको तस्ते पारित भयमा युँ प्रापदान ले अदालेती प्रक्यामा रहका गंबीर मानवधिकार उल्लंगन रा फौजदारी कसुर का मुद्धारू समेत फिरता लिना शक्ने प्रबल संभाबना रहां चा राजनेतीक प्रणारी संग असमत वै हिम्शात मक्रिया कलाप मां समलन भयको राजनेतीक शक्ति तथा समोलाई मूल दार्मा ल्याउनू प्रस्तम सन्य काम भयता पनि मानव अधिकार को गंभीर उलंगन गर्नेता था मानव ता विरुदा को अपराद मा शंभलंगन गटना का कुने पनी दोशलाई कुने पनी बहानामा माफी दिने बार मुद्धा फिरता लिनू हुदैना बन्यमा आयू इस्पाश्ट चा हत्या बलपुर्वक बेपत्ता कुरूर अमानव यातना गंभीर योन हिम्षा लगयात का घटनामा शंकरमन कालिन न्याय को माध्यम बाट समेत माफी दिनों मिल्दैन बने फौजदारी न्याय प्रशासन को माध्यम बाट माफी दिनों राई कुने पनी शैद्धानिक आध वदिकार को आधार बूत मानेता लाई समेत प्रवाब पारने देखिन चा कुरूर अमाहिक देखिन تरहाण येंस्ट समेत बीवास देखिन ke अधालत मा निबिदस दिने अधाल्ले आ बढ़न दिदै जाने हो बने अदालत को भूमी का गौण बनन जान्चा यस बाट एकात तर्फ पिडित को रहात्र छेदि पूर्थी शहित को न्याय पाउनी अधिकार माथी कुठारा गात हुना पुगदचा बने और को तर्फ मुलक मां हिम्सात मां गतिविदिले प्रशय पाउन का साथी यसता गतिविदि बढ़न गई शान्ते सुलेचा मां समेत खलल पुगदचा पिडित लाई राष्टे समिंत्र बाटा काउनी उप्चार पाप्त हुना शकेन बने अंतर राष्टे स्तर का 17 दिकार समेत आकिस हुना शक्दचा बन्ने मां समय मैं चेतना हुना आयुग नेपाल सरकार को त्याना कर्शन गराउंदचा शंकरमिन कालिन न्याय का मुखे विशेहरु मां सत्यको खोजी र अभिलिखी करण अभियोजन पिडित लाई न्याय परिपुरण र एसकिसिम बाटा कटना पुना नदोरीने सुनिस्तिता लाई लिने गरिन्छा गंबीर अपराद बा मानवजिकार को उल्लंगन मां शंबलंग ब्यक्ति बनी आरोपित अभियोगत बा दोसी कितान बयको ब्यक्ति उपर लागे को मुद्धा फिता लिदा अभियोजन गरने काले बिचमें टुंगिन जाने र एसले पिड़ग बा दोसी लाई सजाय नौन दनले दोन्द काल मां घटे का घटना राई पनी राज देदिक आवडन देर मुद्धा फिता लिदने संबावना बड़ेको छा शाचेम अदालत बाट न्याइक परिच्छेन हुना नपाउने बा न्याइस परिच्छेन भाईशायको अवस्ताहमां मुद्धा फिता लिद कारे दोसीले उन्मक्त पाउनुका साथे न्याइ प्रणालियमाने बिजरन आउन सकने खतरा हुन्छा उल्लेखीत समिक्त रूपमा सार्वजने गरेको धारनाको प्रिच्छ उन्नाइसको शिफारिसको बुदा दुई रत्तीनमा फौजदारी कारे बिदी समिता मुद्धा कारे न्याय समदी कानुन मा पनी अंतराष्ट्य माणवदिकार तथा मानवीय कानुन उल्लंगन का दोसीलाई माफी दिन नौने बनी उल्लेख छा अता संकरमिन काली न्याय को विशेलाई प्रतिकूल असर प्रभाप पर्णिगरी कुने पनी अईन सम्सुन नगर्न र आर्श दर्शित्य मा प्रभाप पर्दःचा। ञास्ले गर्दा आर्तिक, समाजिन ठीथा संकर्थिक अधिकार, स्ares शुच्च, स्वच, आवास, खाने-पानी लगायात नागरी को जिव परजन मा असर पर्दःचा। तेस्ता दलित महिला आदिबासे जन्जाती पांगता भयका बेक्ती जेस्ट नायरिक लगायात। मानवधिकार संबंधी विश्व बैपी घोष्णा पत्र दुजार अर्शालिस को धारा साथ नेपाल को सम्भीदान को धारा अठारा एक ले सवई नायरिक कानु को दिश्टे मां शमान उन्ने उल्लेह गरिकोचा जसर था। शुन्ने श्वाइन सिता को निती अबलमन गरदै उच्च मनुबलका सा श्वतंत्र श्वत्चर निश्पास्य अनुसंदान मारफ़ शमलंगन बेक्ती लाई कानुनी दायरा मा लेवन समेट आयुग आगरव गरदाचा। राजी सक्ते को दुरिपयोग गरी यस्ता निक्रिष्ट अफरात को अनुसंदान मां प्रभाव पार्णा सक्ने तर्फ शचेत रही कानुन बहमजीम अनुसंदान किता अभियोजन को जिमिवारी निर्ध का पार्णा गरणा समेट आयुग सम्मद्द सब्य लाई आगरव गर्ड़ चार